Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप प्राप्त भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने निम्नलिखित में से दीर्घ स्वर आपको बताना है। देखो, स्वरों को तीन प्रकार से बांटा गया है। पहला है आपका मूल स्वर, जिसको ह्रस्व स्वर कहते हैं, फिर होते हैं आपके दीर्घ स्वर, और चौथे होते हैं आपके, तीसरे होते हैं आपके प्लुप्त स्वर। ठीक है, दीर्घ स्वर की संख्या होती है सात, और दीर्घ स्वर भी आपके दो प्रकार से होते हैं। पहला होता है मूल दीर्घ स्वर और दूसरा होता है संयुक्त स्वर। ठीक है, ये दो प्रकार के होते हैं। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, दीर्घ स्वर की संख्या होती है सात, बड़ा आ छोटा बड़ा आ बड़ी ई बड़ा ऊ। तो यहाँ पर बड़ा ऊ जो है वो आपका दीर्घ स्वर हो जाएंगे। ये तीन हो गए, ए आई ओ औ, चार ये हो गए, तो टोटल सात हो जाते हैं। निम्नलिखित में से अंतः व्यंजन आपको बताना है। तो अंतः व्यंजन आपको बता चुका हूँ मैं, ये भी चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? या रा ला वा। तो कौन सा दिया हुआ है? वा। वा जो है अंतः व्यंजन की श्रेणी में आएगा। अल्प प्राण आपको बताना है। अल्प प्राण क्या होता है? देखो, मैंने आपको बताया, पढ़ा चुका हूँ अल्पप्राण, महाप्राण, सगो सगो सब पढ़ा चुका हूँ। अल्पप्राण आपके सामने जैसे ही अल्पप्राण आए, आपके सामने वर्गीय व्यंजन की जो टेबल है वो आ जाना चाहिए। हर व्यंजन का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण जो है वो अल्पप्राण कहलाता है। अब जैसे ये का खा, ये दूसरा वर्ण महा महाप्राण आ जाएगा। अब ये गा, का खा गा तीसरे नंबर पे आता, और ये का वर्ग का तीसरा अक्षर है और पहला तीसरा पांचवा क्या कहलाता है? अल्पप्राण। तो इसलिए ये क्या होगा? अल्पप्राण होगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि घोष वर्ण आपको बताना है। घोष जो है इसी को ही हम सघोष कहते हैं। जैसे ही आपके सामने घोष आया, आपके सामने टेबल आई और आपको बताया था मैंने कि जो तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण होता है उसको हम क्या कहते हैं? घोष या सघोष कहते हैं। ठीक है, तो अब देखो जा, देखो चा छा जा झा या, तो ये तीसरा वर्ण है। क्या है सर? तीसरा वर्ण, चा छा जा झा या, तो ये तीसरा वर्ण है, इसलिए ये घोष होगा, जिसको हम सघोष कहेंगे। पहले ही ऑप्शन करेक्ट। ओष्ठ वर्ण कौन सा है? ओष्ठ वर्ण पूरा पावर का आपका ओष्ठ से बोला जाता है, लेकिन यहाँ तो सर आपके क्या दे दिए? व्यंजन दे दिए। तो व्यंजन में आपका छोटा ऊ और बड़ा ऊ, ये दोनों ही ओष्ठ से बोले जाते हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट, व्यंजन ही स्वर दे दिए। ठीक है, योगरूढ़ शब्द आपको बताना है कि कौन सा योगरूढ़ शब्द है। योगरूढ़ शब्द में मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपका सही आंसर क्या हो जाएगा योगरूढ़ शब्द में, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा, जो बहुव्रीहि समास के जो उदाहरण होते हैं वो सभी योगरूढ़ में आते हैं, समझ रहे हैं? जैसे जलज, ये एक बहुव्रीहि समास का, सॉरी बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, तो ये आपका योगरूढ़ में आएगा। महोत्सव का आपको संधि विच्छेद बताना है कि महोत्सव का सही संधि विच्छेद क्या होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, महोत्सव का संधि विच्छेद, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका महाप्लत उत्सव। क्या सर? महाप्लत उत्सव, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बैलगाड़ी में कौन सा समास है? बैलगाड़ी में बैलों की गाड़ी, उसी को बोलेंगे बैलगाड़ी। और जहाँ कारक चिन्हों का बोध होता है वहाँ तत्पुरुष समास हो जाता है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। आगमन में उपसर्ग, उपसर्ग जो है वो किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं। तो आगमन में कौन सा उपसर्ग होगा? तो आगमन में आपका आ उपसर्ग होगा और गमन शब्द आपका अलग हो जाएगा। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर, करेक्ट होगा। रसोईया का प्रत्यय आपको बताना है। ये क्वेश्चन यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा जा चुका है कि रसोईया में कौन सा प्रत्यय है। तो रसोईया में आपका जो प्रत्यय है वो आपका ईया प्रत्यय है। कौन सा सर? ईया प्रत्यय। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। तत्सम शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द जो है वो तत्सम शब्द है। क्वेश्चन नंबर है आपका फिफ्टीन। तो तत्सम शब्द आपका क्या हो जाएगा? देखो छा जो है ये आपका तत्सम में ही आता है। छा का तद्भव जब बनाते तो खा में बदल जाता और त्रा का ता तो क्षेत्र का खेत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द जो है वो तद्भव शब्द है। सिक्सटीन। जीव, जीव शब्द जो है वो एक तद्भव शब्द है। निम्नलिखित में से देशा शब्द, देशा शब्द बता चुका हूँ, जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता है तो उनको हम अपने देश के ही शब्द मान लेते हैं, तो उन शब्द को ही हम देशा शब्द कहते हैं। कटोरा, कटोरा, खिड़की, किलकिल, ठीक है, लोटा, ये सभी शब्द आपके देशा शब्द हैं। विदेशी शब्द, निम्नलिखित में से विदेशी भाषा का शब्द आपको बताना है। जिन शब्दों को हम इंग्लिश में लिख सकते हैं उनको विदेशी शब्द कहते हैं। बेसिकली ये होता है, बस छोटी सी ट्रिक ऐड कर लो। टिकट, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। संज्ञा शब्द आपको बताना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, संज्ञा शब्द बताना है। तो सभा यह समूहवाचक संज्ञा में आएगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सर्वनाम शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द सर्वनाम शब्द है। कौन, कौन शब्द जो है ये प्रश्नवाचक सर्वनाम में आएगा, चौथा ऑप्शन करेक्ट। विशेषण शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द जो है वो विशेषण शब्द है। ट्वेंटी वन। उचित, उचित शब्द जो है वो एक विशेषण शब्द है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। प्रेरणार्थक क्रिया आपको बताना है। देखो प्रेरणार्थक क्रिया में कर्ता खुद काम ना कर दूसरे से करवाता है, तो वहां पर आपका प्रेरणार्थक क्रिया होती है, ठीक है। और आना वाना प्रत्यय इसमें जरूर से जुड़ा होता है। जल्दी बताओ। देखो उठना, चमकना, देना और गिराना, गिराना, तो देखो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, गिराना जो है वो एक प्रेरणार्थक क्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अव्यय शब्द आपको बताना है, कौन सा शब्द अव्यय शब्द है जिसमें अव्यय है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, ठीक। ठीक शब्द जो है वो एक अव्यय शब्द है। अव्यय शब्द कौन से होते हैं, पढ़ा चुका हूँ पूरा। अव्यय शब्द वे शब्द होते हैं जो अविकारी शब्द होते हैं, इनको बदला नहीं जा सकता है, ये ज्यों के त्यों लेके जाते हैं, ठीक है। और ठीक शब्द जो है ये आपको स्वीकार बोधक अव्यय में देखने को मिलेगा, ठीक है। सब कुछ पढ़ाया हुआ है मैंने। पक्षी का पर्यायवाची आपको बताना है कि पक्षी का पर्यायवाची शब्द क्या है।
तो पक्षी का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा विहग। विहग जो है पक्षी का पर्यायवाची शब्द है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। जटिल का विलोम शब्द क्या होगा? सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो जटिल का विलोम शब्द हो जाएगा आपका सरल, पहला ऑप्शन करेक्ट। 26 से 30 तक आपको रिक्त स्थान भरना है और ऐसे ही आते ही ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। समझदार को फिल इन the blanks ही काफ़ी होता है, बहुत सिंपल कहावत है, आराम से बता सकते हैं कि सर समझदार को इशारा ही काफ़ी होता है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बेटे की सफलता का समाचार सुनकर पिता का हृदय फिल इन the blanks हो उठा। तो बेटे की सफलता का समाचार सुन सुनकर पिता का जो हृदय है वो क्या हो चुका? प्रफुल्लित हो चुका हो चुका। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। मौसम विभाग ने तूफान आने की फिल इन the blanks दी है। तो मौसम विभाग ने तूफान आने की क्या दी है सर? चेतावनी दी है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। प्रेमचंद्र की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की फिल इन the blanks देखने को मिलती है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मज़ेदार कहानियाँ हैं इनकी। प्रेमचंद की कहानियों में हमें ग्रामीण जीवन की झांकी देखने को मिलती है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सीमा पर सैनिकों का जीवन बहुत फिल इन the blanks होता है। तो सीमा पर सैनिकों का जो जीवन है बहुत कठोर होता है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। लाल पीला होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? लाल पीला होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो लाल पीला होना इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? सिंपल है, आसानी से बता सकते हैं। लाल पीला होना इस मुहावरे का जो सही अर्थ होगा वह होगा बहुत क्रोधित होना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। चार दिन की चांदनी का मतलब क्या है? चार दिन की चांदनी बात में अंधेरी रात, इसका मतलब क्या है? थोड़े ही समय का सुख, यानी कि क्षणिक सुख, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। बाघ का स्त्रीलिंग क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये किसी एग्जाम में पूछा जा चुका है, मुझे याद नहीं आ रहा क्योंकि मैं देखता रहता हूँ ना उत्तर प्रदेश में जितने भी एग्जाम हुए कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। तो बाघ का जो स्त्रीलिंग होगा वो होगा आपका बाघिन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं उनको क्या कहते हैं? तो जिसमें बड़े जंगली जानवर रहते हैं उनको हम क्या कहते हैं? उनको कहते हैं हम कंदरा कहते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, वैसे बड़े जो जंगली जानवर हैं बेसिकली गुफाओं और कंदरा में रहते हैं, तो यहाँ पर कंदरा आया इसलिए तीसरा ऑप्शन करेक्ट। पूजा का विशेषण क्या होगा? पूजा शब्द का विशेषण, विशेषण की पूरी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ टेलीग्राम पे। तो विशेषण का जो आपका पूजा का जो विशेषण होगा वो होगा आपका पूज्य, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। छत्तीस से उनतालीस तक आपको क्या करना है, एक वाक दे दिया, जिस वाक में त्रुटि है वही आपको पहचानना है। घोड़ा गाड़ी सड़क ऊपर दौड़ रही है, अब आप खुद बताओ इसका किस पार्ट में गलती है? भैया दूसरी पार्ट में गलती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कारक संबंधी अब, कारक संबंधी अब अशुद्धि है, घोड़ा गाड़ी सड़क के ऊपर दौड़ रही है, तो यहाँ पर आपका कौन सा तीसरा ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। किसी भी काम में समय का पाबंदी अनिवार्य है। अब देखो पाबंदी आया तो यहाँ पर लिंग संबंधी अशुद्धि हो जाएगी, क्योंकि पाबंद का स्त्रीलिंग जो है वो पाबंदी, पा, पाबंदी होता है, लेकिन यहाँ पर किसी भी काम में हमें किसी भी काम में समय का पाबंद अनिवार्य है या पाबंद होना चाहिए, तो यहाँ पर दूसरे ही पार्ट में गलती है। यहाँ पर भी अड़तीस से उनतालीस तक आपको विलोम शब्द बताना है। गोपनीय का विलोम शब्द क्या होगा?
गोपनीय का विलोम शब्द क्या होगा? तो जो गोपनीय का विलोम शब्द हो जाएगा वह हो जाएगा आपका पारदर्शी। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। शासकीय का होगा आपका अशासकीय और राज्य का होगा खुला या सर्वविदित। ठीक है, शिथिल का विलोम शब्द क्या होगा? शिथिल का विलोम शब्द, तो शिथिल का विलोम शब्द हो जाएगा आपका चंचल। मृत का अगर हम बात करें कि मृत का विलोम शब्द होगा जीवित और बलवान का विलोम शब्द होगा निर्बल और जीव का विलोम शब्द होगा निर्जीव। लास्ट क्वेश्चन से आपका 40 वाला के पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। पादप का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि सर पादप का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। तो दोस्तों ये थे आपके Hindi के 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।